बहुत-बहुत स्वागत है आप लोग का आज हम लोग ऐलेक्ट्रस्टाटिक का एक कुश्चन को सॉल्व करने जा रहे हैं और कुश्चन जैसे आपके इभ देख रहे हैं अचार्ज क्यू इस डिवाइडेड इन टू पार्ट्स क्यू एंड क्यू माइनस क्यू what is the value of q for maximum force between them यह कुलॉम्स ला पर बेस्ट है और खासकर इसमें एक चीज और है कि condition for maxima को लगाते हैं तो पहले देखे जैसे according to कुलॉम्स ला दो चार्ज आप लिया हुआ है यह देखे एक q हो गया एक चार्ज आप लिये है second जो divide किया हुआ है q-q यह distance आपका r है जब आप इस दोनों के बीच का force निकालते हैं तो आप लिखते हैं force equal to k q q-q by r square यहाँ पर जो constant लिया हुआ है यह आपका actually 1 by 4 by epsilon 0 का value है तो पहले तो हम लोग force निकाल लिये हैं दोनों charge के बीच का जो कि r से separate किया हुआ है और अब हम लोग इसमें condition लगाते हैं maxima के लिए तो जैसे आप जानते हैं dy by dx equal to 0 और यह condition आपका maxima के लिए है यह minima के लिए भी हम लोग यूज करते हैं लेकिन हम लोग इस question में dy by dx equal to 0 को यूज करने जा रहे हैं और maxima का एक और condition जब इसका second derivative लेते हैं तो यह आपका value less than 0 हो जाता है यह भी condition आपका maxima का है तो हम लोग dy by dx equal to 0 यूज अगर करते हैं तो q के respect में इसको differentiate करिए तो condition for maximum देखे क्या बताएगा for if to be maximum df by dq equal to 0 और यहाँ पर अब आप value रखते हैं d y dq के constant लिया हुआ है इसको आप ऐसे भी लिख सकते हैं और इसमें जो आपके पास जो value दिया हुआ है q q minus q square और यह देखिए कि यह r square है इसको भी हम लोग बाहर ले ले लेते हैं जिसको अब जब आप solve करते हैं यह देखिए constant हो गया और इसका value हम लोग का कितना हो जाएगा तो यह q हो गया और minus इसमें देखिए यह dq square है तो यह 2q equal to 0 हो जाएगा आप इसी को लिखते हैं q equal to 2q and therefore q equal to q by 2 तो यह आपका q equal to q by 2 यह value के लिए यह आपका q for maximum force जब निकालते हैं तो small q equal to capital q by 2 तैंक यू very much फिर मिलते हैं किसी वीडियो के साथ